कि हैं है अग्यों तो देटेगे तो तो अग्यों देटेट कि अग्यों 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 वाइंड यह कोंसेप्ट आपको बार का देखके पूरी समझ रही है और रिपेट रिवेशन करना है ओके सो लेट्स गो अब देखो यहां पर आपको स्क्रीन दिखाई दे रही हैं येस कॉंसेप्ट फार एंड नियर पूरी वीडियो ज्यान से देखना और समझना हम रोज नहीं नहीं चीज़े देखते हैं आसपास हमारे आसपास सारे नहीं नहीं चीज़े हम देखते हैं तो कुछ चीज़े हमारे पास होती हैं मतलब नियर करते हैं उसे और कुछ चीज़े हमसे दूर होती हैं मतलब उसे हम फार कहेंगे वो चीज़े हम किसे फार कहेंगे नियर कहेंगे वो हम आज सीखेंगे हम उसे कंपैर कैसे करेंगे हमें मालूं कैसे पढ़ेगा कि वो फार है या नियर हैं हम उसे डिस्टंस से कंपैर करेंगे ओके हम डिस्टंस देखेंगे कितने डिस्टंस हैं दो चीज़ों के लीच में उसे हम कह सकते हैं कि फार है या नियर हैं ओके फार किसे कहते हैं जो जिस हमारे से दूर है इसे फार कहेंगे ओके जहाँ पर डिस्टंस जो डिस्टंस होता है दो चीजों के बीच में वो ज्यादा है मतलब उसे फार कहेंगे Near means next to us Which we can see easily and even can touch Now let's go Near means क्या होता है जो चीज हमारे पास है नस्दीक है उसे हम near कहेंगे मतलब short distance है कम distance में जो चीज है उसे हम near कहेंगे उसे हम आसानी से टच भी कर सकते हैं ओके? आप देखो हम आगे examples यू ने देख देख दे हैं ओके? Let's learn more about the same with some examples A house and a dog Dog is near to the house Where? देखो यहां पर एक house है क्या है? एक house है यह एक house है और यहां पर एक dog है अब dog है वो house गर के पास में ही खड़ा है You can see that यहां पर कोई distance है? नहीं वो घर के पास में ही खड़ा है dog है वो घर के पास में है मतलब उसे हम क्या कहेंगे? near क्या कहेंगे उसे हम? near yes अब यहां पर देखो यह जो sun है यह सारी चीज़े है यहां पर आप देख रहो यह birds यह सारे birds है और यह sun यह सारी यह तीनों चीज़े है वो house से कितने दूर है? house से वो कितने दूर है? इसलिए इसे क्या कहेंगे हम? far कहेंगे क्या कहेंगे? far मतलब वो चीज़े दूर है इसलिए उसे कहेंगे far birds and sun वो चीज़े दूर है इसलिए उसे कहेंगे far यह सुझी प्लावोर and butterfly and helicopter helicopter is far from the flower whereas the butterfly is here to the flower अब देखो यहांपे जो यह हैलिकॉप्टर है वो फ्लावर से दूर है अब देख सकते हो कितना डिस्टन्स है बीच में मतलब यह दूर है है वो फ्लावर से दूर है तो उसे हम क्या बोलेंगे फार क्या बोलेंगे फार येस आपको भी मेरे साथ रेपिट करना है अब ये बटरफ्लाइ है बटरफ्लाइ है तो फ्लावर के ऊपर ही बैठी है वह जो फ्लाइ है वो फ्लावर उसके ऊपर बैठी है मतलब फ्लावर के पांस महीं है तो उसे हम क्या बोलेंगे? Near क्या बोलेंगे? Near Yes Here to the flower Here we can see a cat A cat is near to the tree But the boy is far from the tree Yes यहाँ पर देखो यह क्या है? Cat क्या है? Cat Cat है वो tree यह tree के पांस में ही खड़ी है Cat है वो tree के पांस में ही खड़ी है मतलब क्या कहेंगे हम उसे? Near Cat is near Okay Cat है वो tree के पांस है मतलब cat is near to tree Tree के पांस And boy यह boy है तो यह boy tree से कितना दूर खड़ा है? Tree से कितना दूर खड़ा है? मतलब इसे हम क्या कहेंगे? Far क्या कहेंगे? Far Yes Wow, football is it Yes, this football is near to the net Where the other football is first from the net Yes, देखो To the net Net के पांस है Yes And यह ball यह ball है, दूसरी ball वो net से दूर है Net यहां पर है और बॉल यहां पर है तो बॉल इस फार to the net बॉल इस फार to the net ओके? Now, we will do the activity अब देखो हम एक छोटी सी activity यहां पर समझेंगे A tree, a bird and a cat Which one is near to the tree? A cat Yes, अब देखो आपको answer guess करना है ओके? यहां पर हमें क्या पूछा है? कि यह tree है यह bird है और यह cat है तो tree से नस्दीक tree के पास tree के पास कौन है? cat cat is near to the tree cat is near to the tree bird तो बहुत दूर है तो near पास में कौन है? cat cat is near to the tree ओके? अब फार क्या है? दूर क्या है? bird अब मैं पूछूँँगे आप से के फार कौन सी चीज है? tree से फार कौन सी चीज है तो? bird bird is far and cat is near bird is far and cat is near या वो चीज याद रखनी है याद पे हमने क्या किया? हमें far object जो है वो सरकर करना है अदलब यह जो ball है वो far है ball है वो खर से दूर है far ball is far from the house ball is far from the house और यह जो boy है वो खर के पास ही है यह boy खर के पास ही है मनलब boy is near boy is near यह आज हमने क्या देखा? far and near concept यह वीडियो आपको repeat में देखना है यह concept आपको पूरा समझा जाए और फिर मैं जो आपको वोक्षीट या पीडियेफ जो homework में जो हुई वो आप करना पर यह वीडियो आपको repeat देखना है और यह concept समझना है ओके? बाई बाई students